इन लोगों को समझ नहीं पाओगे दिल बर जानी गाए जिनकी अम्मा है और भैस है जिनकी नानी इन लोगों को समझ नहीं पाओगे दिल बर जानी गाए जिनकी अम्मा है और भैस है जिनकी नानी गाए के पिछवाडे से भरते पीने का पानी हटे पटाखा तो कहते है था कोई पाकिस्तानी देखो ये है हिंदुस्तानी लेते हैं पंगे बनते हैं खिलाडी पंचर करवा लेंगे अपनी गाडी इन्हें मार चाहिए ये हैं ऐसे ही जूते खाएंगे ये फिर वैसे ही चुपके बैठो खाओ देही और कर लो भोजन पानी तुमको पता नहीं है कैसी कौम है पाकिस्तानी खुशके हमने मारा था ना भूलो बात पुरानी फिर से हम दोहरा ना दे वो गुजरी हुई कहानी आखों में सूपर पावर के सपने हैं भूके नंगे जिनके शहरी अपने हैं चाए बाला कुछ बदला तो नहीं है मूदी पागल ये समझा तो नहीं है जितनी भी अफगानिस्तान में कर लें चरब जबानी कभी भी इनके हो नहीं सकते ये भाई अफगानी इनको डबोएगा एक दिन गंगा मैया का पानी मिल जाएगी मिट्टी में इंदिया की राउं कहानी देखो ये है हिंदुस्तानी आवजब बिल्लाइ मिन श्चेटवान रुजीमें बिसम ल्लाह रर्रभ्मान रर्रहीम इन दीना इंद ल्लाह लिस्लाम इसला इस आउंही अल्लाह चार रिलिजन हस्विन ल्लाह नहम वकेल वनेम मौला नहम नहम नसीर वतुज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् और सलाम अर्स करता है नाजरीन हमारे पिछले प्रोगामां को लाइक करने का बड़ा शुक्रिया और जो मैंने मिया साब को मश्वरा दिया था जाहर है उन्हें उत पे अमल तो करना नहीं होता हम अपना एजे मीडिया अपना काम करते हैं ये खबरे उन तक पहुंचती है इस बहत बड़ी प्राबलम दुनिया के अंदर ये हुई है कि साउथ चाइना सी का मकодमा जो फिल्पीन वर्ल्द कोर्ड में लेके गया था वो चाइना हार गया है और फिल्पीन के हक में हुआ है चायना ने उस कोर्ड की वर्ल्द कोर्ड के इस फैसले को मानने से इंकार कर दि बहुत इंपॉर्टन्ट अमेरिका के लिए भी क्या आप जानते हैं कि सारी अकॉनमी वहां से मूव होती है और इस वक्त अमेरिका का एक एक बाल चाहिना के पास गिर वी है चाहिना के पास मकरूस है अमेरिका टोटली इन डेट यूनारी स्टेट अफ चाहिना और इसको किस तरह से डेट से निकालना है उन्होंने किसी तरह से चाहिना को इसी का एक हिस्सा है जो भारत को ये कर डाउन फाल लाया जाए क्योंकि इंडिया इस कंट्री अफ़ चीप लेबर इंडियन डॉक्स नौन ऐस डाशिज गर्द डॉक अगेंस मुस्लिम तो अमेरिका के दो काम होती है एक तो क्योंकि अमेरिका की अंटाइ मुस्लिम लाभी उसमें काम करती है और दूसरी बिंग चीप कंट्री अज़ चीप लेबर वो उसको यूज़ करेंगे इसलिए इंडिया हलाकि इसमें पाकिस्तान बहुत बड़ा फाइदा उठा सकता था वो अवर लिविंग स्टेंडर ऑपाकिस्तान वे अब वे हाई दिन इंडिया पीपल अवे बेटर लिविंग स्टाइल द सबसे पहले तो मैं आपको सेविंटी वन मिले चलता हूँ जल्फकारली भुटो के जबाने में हमसे मश्रकी पाकिस्तान अलाग क्यों हुआ ये हमारी अपनी एक नाहिली थी हमारी अपनी खलती थी आयूब खान बंगालियों पे कभी बेतबार नहीं करता था उनकी जो हुआ कि मेरे वालत की फैसला सही था कि मश्रकी पाकिस्तान हमें लेना नहीं चाहिए उन्हीं के पास रहने दो वहां हिंदू-मस्लिम फसाद कराके से बलवार कराके उनको लागी ले ले देते हैं और बात में से फटूशन ले ले लेंगा से जंक से पहले जनवरी सेमेंट और आपके हाथ से मश्रकी पाकिस्तान निकलता हो जा रहे हैं और ये अंदर पेचे इंडिया की हल्प की जा रही थी इंद्रा गांदी का बड़ा जोर था उस जमाने में वेल नोन पॉलिटिशन ये बड़ी सीजन पॉलिटिशन थी वो ये मानना पड़ेगा नहरू की बे पाकिस्तान में हो रहा है जो 71 में बंगला देश में हुआ था वही वही जलतियां आज पिर हमारी हकूमत कर रही है तो इस तरह से मश्रकी पाकिस्तान हमारे हाथों से निकल गया बड़ो को कह दिया मजीव उदर तूमें अदर हम को बुट्टो कभी बरदाश नी कर सकता थ को वो एस सेकंड क्लास आदमी है सेकंड आप मेन बनके रहे जैसे उसकी बेटी बर्दाज ने कर सकती थी उसने रजीब के साथ डील की और सिक्षों की सारी information हिंदुस्तान को दे के खालस्तान की तहरी को खत्म कर दिया क्या मिला हमें वो खालस्तान की तहरी पाकिस्तान के पंजाब के बाडर को सेक्यूर किये बैठे दे जिया लाक ने बड़े सुम किये पाकिस्तान के साथ इसलामी कानून लाके औरतों की इस्टों की दस्कियां उड़ा दी उन्हें जेलों में डाल दी है यहां पर एक बात मैं अगो जरूर को हूँगा आप एक toड़े जो लोग अच्छा काम करें पाकिस्तान में बहूं है उन्हें पद पचास बरे काम की हैं उनके बुरे कामों को दो आप याद रखते हैं लेकिंग इनके अच्छे कामों का बूल जाते हैं मुशरब के उस मार्शलला को जो हम याद करते है कि उसने हाइन तोड़ा हाँ उसने हाइन तोड़ा टिक convert पे बहुत बड़ा काम कर गया और्टों को आ Hawk के right से गया तलाक के मुकों को fight करके जल्दी करवा गया और वो जो आःतें रेप के चकर में भसी हुनी थी और जो जनाकारी के चकर में बैटी हुनी थी इनने पे जनाकारी के यहुए के अरट दू गवा कहां से पेश करें के भाई मेरी इजक लूटी जारी आना मेरी गवाई देना ये माने के नहीं जश्कियां उड़ा रखी थी इसलाम के इस कानून ने ये है भी ये नहीं है उस स्वानुए कानून और थे जैसे मैंने कल के प्रोगाम में कहा डेविस ने हमारे बंदों को मारा उसने जब हमारे आदमियों को मारा तो मारने के बाद में निकल गिया जी फैमिली ने माफ कर दिया फैमिली ने माफ कर दिया क्या मारने वाले ने माफ किया वो तो मर किया है उसकी फैमिली ने माफ़ को एक बनाए हुए कवानी नहीं अमेंडमेंट नहीं हुए इन में कैसे आप माफ कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं ये बियस लॉफ हैं जो हमने बना रहा हैं इसलामिक लॉग है हजूर के जमाने में थे हजूर के जमाने में बहुत सी अमेंडमेंट आई और अगर आज आका मुस्तफा जिन्दा होते या उनको सही फॉलो करने वाले होते थे इन में अमेंडमेंडमेंट लाते आती रही आयात उतरती रही वहीं उतरती रही हज़त अमर بن خطاب نے ایک عورت کو سزائے موت دی کہ اس کے اوپر ازنا ثابت ہو گیا تھا. اسے بزار میں لیا جا رہا تھا سنگسار کرنے کے لیے یا مارنے کے لیے جو بھی. تو حضرت علی کرم اللہ سعیدنا حضرت علی وہاں سے گزر رہے تھے. تو انہوں نے کہا کیا بات ہے? عورت چلا رہی تھی. انہوں نے کہا جی حضرت عمر نے اس کو سزائے موت دی. انہوں نے کہا واپس لے کے چلو. اس عورت کو واپس لائے گیا. حضرت علی نے حضرت عمر سے یہ خطاب کیا. پوچھا. سوال کیا عمر تم نے اس کو سزائے موت دیا. جی. ہاں دیئے. اس لیے کہ اس کے اوپر زنا ثابت ہو گیا. تو عمر نے کہا اس کے اوپر ثابت ہو گیا ہے. سوری معافی چاہتا ہوں. حضرت علی نے کہا اس کے اوپر زنا ثابت ہو گیا. مگر اس بچے کے اوپر تو نہیں ہوا جو اس کے پیٹ میں ہے. صحیح دنہ عمر گفر آ گئے. کہنے کہ علی تنہیں مجھے ہلاک ہونے سے بچا لیا ہے. اگر اس کو سزا ہو جاتی تو وہ بچہ مر جاتا. اس بچے کا کیا قصور تھا. یہ ہے اسلامیک لاؤ. جو حضرت علی نے آگے گھول دی. لیکن ہم نے اس سے کچھ نہیں سنا. ہمیں حضرت علی مولانہ مشکل کرنا. ہم اللہ سے کچھ نہیں سیکھنا. ہم نے اپنے قوانون بنا دے. بڑی بڑی تین فٹ کی کار پہ پانچ فٹ کی داڑی والا ملہ جو قانون بنا دیتا ہے. طلاق کے قانون. اس کا قانون تین طلاقیں ہوں گی. گر برباد ہوگی ہے. جب چاہے کر لو. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. غصے میں میں نے تو غصے میں دیتے. تو طلاق ہے خوب محبت سے ہوتی ہے. جانو. I love you very much. میں تمہارے سارے نہیں رہ سکتا. اس لیے میں تمہارے سارے نہیں رہ سکتا. اس لیے میں طلاق دیتا ہوں. طلاق دیتا ہوں. طلاق دیتا ہوں. ایسا ہوتا ہے. پھر آپ نے حلالہ کر لیا. اور اس میں گئی کہ میں یار دو مینے بعد ان طلاق دے دی. میں پھر انہوں نے دیت کٹے کی دیتا ہوں. حلالہ ایسا نہیں ہوتا سر. یہ ایک ایسا تماشا بنا دیا ہے ان اسلام کا. اسلام is not that way of religion. اور یہ ایک طلاقیں ایک ٹائم پہ ہو جاتی ہے. ایک تین طلاقیں ٹائم پہ نہیں ہوتی. ایسا بدل دی آپ نے. اور پانچ چھ سو سال کے بعد تو یہ آئی تھی ہماری حدیث لکھنی جانے. کئی سو سال کے بعد لکھی جا رہی تھی. اب آپ خود سمجھ جا رہے ہیں جو میں کہنا چاہ رہا ہوں لیکن دوے الفاظ میں کہہ رہا ہوں. کس نے کیا کے لکھا? کس نے کیا کہا? کس سے کیا سنا? کس سے کیا سنا? اس سے اس سے روایت ہے. اس سے روایت ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ غلط باتیں ہیں. باتیں صحیح ہیں اس میں بہت صحیح. نائٹی پرسن صحیح ہوں گی لیکن دس پرسن تھی درستے ڈالی گئی ہوں گی نا. لیکن ہم نہیں کہہ سہتے کافر ہو جاؤ گئے آپ. کافر ہم فالن ہو جاتے ہیں. تو کیا عورتوں کو جھیل میں ڈالنے بے گناہ کو کافر نہیں ہوتے? کشمیری بچیوں کی جن کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں. بچے مارے جا رہے ہیں. اچھ کو جب آپ بچانے جاؤ گے تو کافر ہو جاؤ گے. یار بڑی طاقتوں سے آپ ڈرتے ہو. تو یہ صورتحال تھی. اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے تھوڑی سی سینیریو آپ کو بتاؤں آپ کو پتھا ہے کہ عراق کے ساتھ کیا کیا گیا. امبیسٹر نے جا کے اس کو صدام کو کچھ کہا. اس نے جا کر کوویت کو ٹیک آور کر لیا. کہا جی ہم نے تو یہ نہیں کہا تھا. ہمارا یہ مقتلب تو نہیں تھا. ہم سے یہ کہا تھا. اس کے بعد اس کو اڑا دیا گیا. کدافی کے ساتھ کیا کیا گیا. کدافی گولڈ کوئن ہی بنانا چاہتا تھا اپنا. پوری افریقہ کی گولڈ کوئن کرنسی اگر وہ بنا لیتا تو آج انگلینڈ امریکہ کہاں ہوتے ہیں. ختم ہو جاتے ہیں. ایک سوال کرو. انگلینڈ نے بھی یورپی یونینڈ کا ریفرینڈم کروایا ہے. آپ اپنا طرف ریفرینڈم کرا سکتے ہیں. ایس تیمور میں کسا سکتے ہیں. ہاں وہ مسلمان ہیں. مسلمانوں کے نہیں کروانے. ہم نے فلسطینیوں کو مروانا ان کے بچوں پہ. ان کی عورتوں پہ بمباری اسرائیل سے کروانی ہے. یہ دہشتگرد ہے. مسلمان دہشتگرد ہے. تو کیا آپ دہشتگرد نہیں ہیں? آپ اپنی ہسٹری برٹن کی دو اٹھا کے دیکھیں. کتنے بے گناہ لوگوں کو برٹن نے قتل کیا. آپ تو ہیں ہی قاتلوں کی حکومت. دہشتگردوں کی حکومت. آپ نے دنیا بر میں جا کے لوگوں پہ قفضہ کر لیا. بے پناہ لوگ مارے. لاکھ لوگ مار دیا. عراق کی جنگ میں دس لاکھ لوگ مرے. دس لاکھ. امریکہ کا قفضہ کرنے کے بعد کہ آپ دہشتگرد نہیں کلا سکتے. کہ آپ نے دس لاکھ شہریوں کو مار دیا ہے. فوجیوں کو نہیں. شہریوں کو. سوچیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. اب یہ سچویشن پیدا کی جاری ہے پاکستان کے اندر. کیوں پاکستان ایک اسلامی کنٹری ہے. پاکستان ایک نیوکلیو پاور ہے. پاکستان بہترین مزائل پاور ہے. امریکہ سے ٹکر لینے والی مزائل پاور ہے. اتنی طاقت پر مزائل پاور مشرب نے بنا دی تھی کہ ہم بہت جلد اتنی دور مزائل مارتے کہ تو بیس ہزار میل تک ہم مزائل مار سکتے ہیں. لیکن زرداری نے آکے ان سے ڈیل بنا کے سب کچھ ختم کر دیا. اپنے بچے کی بلی چڑھا رہا ہے آج کل. ابھی کشمیر میں جو ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے. ساؤ چائنہ سی کیسے کہا. اب وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں ساؤ چائنہ سی کو لیں گے. چائنہ اس پہ بولے گا. پاکستان چائنہ اور رشیہ مل کر اب بہت کچھ کر سکتے ہیں. امریکہ کو جو ان کا نجائز بچہ ان کی آمریکہ کے گودھ میں جو نجائز بچہ بھارت آکے بیٹھا ہوا ہے. اللیجن میں چائنہ آمیریکہ جس کو انہوں نے ابھی اڈاپٹ کیا ہے recently for temporarily. وہ آکے جب ان کی گودھ میں دھوتی پانے بیٹھا ہے جب اری دھوتی ادھر کر لی دھوتی ادھر کر لی پیچھے دھوتی دھوتی ہے. وہ جب ان کی گودھ میں بیٹھ گیا ہے آکر. تب یہ اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے. اس کو مضبوط کریں گے جیسے اسرائیل کو مضبوط کیا تھا. کیوں? اس طرح بنگلہ دیش ہے. ایران بھی پاس ہے. آفانستان بھی پاس ہے. پاکستان رائیٹ نیکسٹور ہے. ادھر چائنہ ہے. امریکہ نے کئی گیمز کھیل لی ہیں. یہ جو پولیٹکی ہے. امریکہ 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 سکیلی گناہی سے کمل شخصا کریں گے. کیلئے ڈرچی तरवादी पाकिस्टान की इंको एक पैसा नहीं देना ये देशित गरते हैं टेड़ पॉल को कुछी ने जा के बताने की कोशिश की है कि अगर पाकिस्तान ना होता तो अखवानस्तान में कुट्टे बिली की तरह माता है और लाशे बिची होती जितने तमारे व्यटनाम में लोग मरें उसे कहीं ज्यादा उतरी फ्स अवगानस्तान में मरते हैं कि तुम सोच नहीं सकते हो ये टले पाकिस्तान में बचाया अरे बचाया तुझे पाकिस्टान ने आज बहुत मुद्द के बाद हमारे नाहल अमबेस्टर ने जो वाशिंग्टन में बैठा है में उसन आगरसमी आज भी करत दाद पाकिसipping के खेश हो गई एी तो अंबेसीओं का काम ही ना इसमेल में एक तो डिमारमेटिक चैनल्स होते हैं जिसे यह बात पूंज हैं लेकिन हमारे डिप्लमेटिक चैनल से कोई ऐसी चीज नही की जाती हमारा सपीर हमारे फिस्स sector हमारे counselor कोई ऐसी चीज़ नहीं करती है हाँ फोटर सेशन में मश्गूल है फोटर मां के चाला जी मैरी मेरे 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 जफ़ता डिबसे कुला आओ जी मेरे नचाप यो जी आओ जी आओ जी अदर आओ जी पस यही करने बैठे हुए जैसा हो नाजरीन आज किश्मीर में मासूम बच चुकें कब दुनिया जा गई है क्या उनका खुसूर सरफ इतना है कि मुस्लमान है कश्मीर में एक बच्चा भी बुरहान बानी उसकी शहादत हुई उसके नाम के साथ ने लगाया देशित गर्थ अगर ये अपनी अजादी औ फ्रीडिम के लिए लड़ना देशित गर्द है तो फिर दुनिया का सबसे बड़ा देशित गर्द जाज वाशिंटन था अगर बुरहान वानी देशित गर्द है तो फिर जाज वशिंटन जाज बुश रानल रेगन अब्राहिन लिंकन ओबामा क्लिटन रानल ट्रैंप ये आल अगर्द टेरिस्ट क्योंकि ये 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 फिर जुश जाज वाशिंटन फॉट है प्रस नी हुटार है आभर्स लीटर इब्राहाम- लिंकन जिसने कालंगों को हजाओ किया अधि अवर्डर वेटेस्यट रानल रेगन आ ल्लाव रानल रेगन लो प्स प्रस तरिसी अजू ये ये इस्ट एच बिगली झारिप नौन because they love America कुछ क्या अपनी मुल्क से सभी महबब करते हैं हम भी अमरिका से महबब करते हैं America is my country if anybody attack on United States I will protect America I will go fight for America and defend my country because this is my motherland this is my home this is my mother I have to defend the United States I must defend the United States this is my home because I love the right white and blue flag and I am a strong believer in the constitution of the United States of America I do not believe on any terrorism a hate terrorist having said that भारती कुटे क्या कर रहे हैं हिंदू तैशिदगर्द कुटे बड़े बड़े हार्टिकल लिखते हैं बड़े बड़े बाते लिखते हैं बड़े बड़े चीज़े लिखते हैं यू यूटिब के नीचे डाल लेते हैं लेकिन कि मैंने महमघती लगा रहे थी इनके पीचे से बड़ी दोती के नीचे अब ये ते सर्म मुहमती लगाई ये उसकी लाइट से भी उसकी हीट से इतने तपने लगे हो तो जब मैं रियल लाइट उसके नीचे लगा दूँगा तो फिर क्या करोगे चीखे नकल जाएगा तुम लोगों की फिर क्या करोगे नाजलिन इन चीजों को देखिए कि आपके साथ क्या हो रहा है कि इन हलात से आपको बजारा जा रहा है ये जो कश्मीर के बच्छों के साथ हो रहा है जो बरहानवानी के साथ हुआ है इसको सोचिए अब पाकिस्तान की एकस एफ सिक्स्टीन की बात हुई थी न तो एफ सिक्स्टीन हमें नहीं दिये जा रहे हैं अब हमारे जनलरहील साब ने आँखों में आँखे डालकर पहली दे मरतबा उनसे कहा है सच्छी हमें आपकी जरूत नहीं है ठीक आप नहीं करना हम अपने खुद बना लेंगे हमारी फॉच को गंदा करने की कोशिश की कही थी कि हम तो करना चाहते हैं फॉच दिया हमें करने दे रही हैं आप सब लिए जद्दारी साब नवाजशी साब के कहने पर जाकर उनसे मिले थे क्योंकि दोनों एक ही हैं नहले पे देला हैं एक क कश्मीर के लिए आसवाए पैसे बढ़ फॉड़ने के लिए इनको तो यह चाहिए था मियांसाब को इतमाम सियस्टदानों को इस सडकों पर निकलाते किश्मीर के लिए चाब पाकिस्तान की पार्लिमेंट सडकों पर आई है आज बड़े बहुद बड़ी तक्रीर की है तुम ये कहते हैं मूदि को यार को एक दुक्का और दो कृफशिन के सरदार को एक दखका और दो तो सबस्कर बड़ा तो तो तहला बाप कॉरप्ट है. उसको दक्का कब गड़े? उसको कहां पीक हो गए? अपने घर से शुरू करो हो अगर तुन्हीं अन्साफ लेगे एंतकाम और इंसाफ में फर्क होता है तुम स्वमकbar के इन्साफ से चलो, इनसाफ से पहले अपने बाप को नाहिल करार दे के पॉलियारी के नहीसे को फालो करो तुमारे बाप ने पता कि है आसाविली زرداری نے اپنی پالسز کو فریز کر दिया बोटो की पالसी को सामेरे ले आ इसके वाद जब डिवेशन होगी ुश फायदा होगा तो अपनी पालसी को अगिले का बुटो की पालसी को फीस कर देगा। ऐसे जरदारी साब करते। صاحب. آپ نے دیکھا کہ ہمارے پاس تیل ہے. ہمارے زہدان سے نیچے جو یریہ ہمارے پاس. ہمارا تیل ایران لے رہا ہے. کیونکہ ہمارے عیوب خان نے ان کے ساتھ ایکریگرنٹ کر لیا تھا. ہمارے بہاولپور میں رحیم یارخان میں تیل ہے ہم وہ نکال نہیں سکتے. ڈیرہ خازی خان میں ایک گیس ہے آئل ہے وہ ہم نکال نہیں سکتے. کیوں نہیں نکال سکتے? اس لیے کہ ہمارا ملک دولت مند ہو جائے گا. کوچھ तो ना को वहाँ ना को प्यार करें ना को पहना ना पाई खरात मांगते फिरें बस यही चाहते हैं कि आप इस तरह चाहते हैं कि हाथ में कासा पकड़के बच्चेया आँ वाले ओ पायो सुन लो साटी फरियाद यही करता फिर ना आप ने या आपने अपनी मदद आपके वो शहरों में गलीों में लड़ाई नहीं कर सकती है वो सरे बाडरों पर लड़ती है क्या चाहिए इस विग राहिल शरीफ को या हमारी आम फोर्स को कश्मीर को बच्चों को ट्रेंड कर दें कश्मीरियों की तीन लागी फौज उनकी अपनी बना दें जो हमारी तरफ कश्मी है उन कश्मीरियों की तीन लाग फाज बना दें और उदर जो कश्मीर है उनके बच्चों को ट्रेंड करके उनका सले सलेज कर देंड़े अमेरिका के अंदर एक लौ है बना इस लाइट इस लौ इस लौए इस लिए इस लाइट थे स्टेज ना I'm not giving एपडीन लीगल पता है मेरे ओपर उस दिन हमला हुआ अभी चंद दिन पहले मैंने तीन गोली हैं उसको मारी आपको बता कह रहा हूं कि कश्मीरी लोगों को मेंडिटोरी इस वक हो गया है कि पाकिस्तान की आर्मी उनको टेंट करे क्यों कि ये साउच चाना सी का जो वाकिया हुआ है जो केस चीन हा रहा है इस चेस को लेते हुए चीन है तीक ऐसे हलात दुनिया में पैदा किये हम तो तीन तरफ बिजी हो जाएं तो जिस तरह से कोई दुनिया ये जानती है कि अब इनके पास एक छोट असा पाकिस्तान है इनके पास इतनी वाज़ है कि बड़े इस इसको डिफेंट कर सकते हैं इन्हें मश्रकी पाकिस्तान जो अब बंगरा देश है मैं उसे आज भी म पर्टिकल पर्टिस कहते हैं कि जब इनके वो थे खान साब जो यहां पर इनके आजकल अमेरिका में बैठे हुए हैं जब वो पोर्ट मिनिस्टर थे तो उन्होंने पोस्ट मिनिस्टर होने के दो उस वक्त बेपना असला हवाम को दिया नोसला कराची में माजू हूँ थैं और यह कराची में आके से वलवार्ग आज अब उनकी पार्टी खतम हो गई है वो घिस्तार हो रहे हैं तो अपने आपको बचाने के लिए यह यह भी इन पर इल्जाम है यह अगर उन पर इल्जाम है यह अगर यह किया है तो प्रॉस्टिक्र करके उसको अदालत में लाओ केस डालो वरना हैसे लगाने का क्या फाइदा अगर आपके पास को सबूत है कि उसने किया तो लाइए उसे कोर्ट में प्रॉस्टिक्र की दिया लाइए मुझे दीजिए वारंट मैंसे डिलिवर करता हूं मैं पाइलेट हूं मुझे जहाज दीजिए मैं इसको डिलिवर कर और वारंट और वारंट इनके पास भी ओ पलिस को भी दिया जाए ती लाइंफोरओमन मस्थ हैब यह प्रॉस्मंट बेश situation मैं करके दिखाता हूं आप किया जा सकता हूं किया जा सकता क्यों कि अगर सड़कों पर जनक शुरू हो गई जो मिया नवाशरी करवा देगा क्यो को वो डिले डिले करना चाह रहा है अगर मार्च सौरी समाफी चाहता हूं सब्टेंबर अक्ट्यूबर नमेंबर तक इसको डिले कर गया तो फिर उसका वो नहीं निकलेगा फिर उननीसों दोहजार अठारा में एलेक्शन होगा उसको फिर यह खरीद लेगा अब इमरान खान इमरान खान बहाँ जागा बाकर सारी पार्टी यह भाग जाएंगी बीच पे इमरान खान एक ऐसा फिल्ड पालिटिशन है कि उसकी पार्टी के ग्रैफ गरता चला जा रहा है वो ही चले हुए कार्तुसों को वह आपस्ट में ले आया है तो नाजरीन मैं कहना क्या चाहता ह हैं और यह सिचुएशन इसको देखे कश्मीरी भाईयों की हल्प करें अगर आप चाहते हैं आपकी बेटिया हैं ना मेरी तीन जवान बेटिया हैं मैं तीन जवान बेटियों का बाप वो मिया साब आपकी भी बेटिया है आपकी बेटी की को इस बापको उस भाई को जिसक सामने लोटी जाती है भारती फौजी गन की नोक वो इसको लोटते आप दुनिया के सामने इचीज ला सकते हैं यूनाडिनेशन में बास की मौन बोला है सारी दुनिया के शमीर के बोली है मियाँ साब तो जिर चुप बैटे हैं आप अपने भी बच्चों को लेकर नवासे न मैं आपका वो इन्जाम देख रहा हूँ अगर आपने होश के नाकान ना लिये जिस पॉलिसी पे आप चल रहे हैं आप उसी पॉलिसी पे चल रहे हैं जिस पे एक जमाने में बुट्टो चला था आप उसी पॉलिसी पे चल रहे हैं जिस जमाने में का यूप खान और याया क्या होता है? मीडیا осाथ है, किस कि TV चैनल कोब बंक करेंगा? आफ hon को शेकर शेखराशीद का माइकरोफून बंक कर देते हैं. शेकर रशीद का माइकरोफ़ून बंक करने से आपको क्या मिलता बितना ड़ते युसके उसको गली गली का लाल शाव लिए लाल कवाब बाला चाला और शेक साब शेक साब शेक साब शेक साब शेक साब जाकर लाल हविली आपको तो पता है लाल हविली पे देखने जाकर उसके इससे आप इतने खौप जदा है कि आप शेक रिशीद का माइक्रोफोन बंद कर देते हैं रहे बोलने द दो मिन्टों में आपकी शेरवानी उतार के सिल्वार उतार के गंदे नाले प्पे के चला जाता हूँ क्यों आप उसका माइक्रोफून बंद करते हैं बोले दें उसे मत खौफजदा हूँ आप ऐसे काम ना करें जिसे आप खौफजदा हूँ जहां तक बलावर जदारी का तौलक है वो कश्मीर के बारे में बड़ी बाते कर रहे हैं कितनी दफ़ा अभी के तिकाली तुने बाग कश्मीर के भी जो लीडर है इस वक्त सिर्फ अपनी सीटें लेने के चक्र मुनें भी कोई प्रबारी के बाटर के उस पार क्या हो रहा है स टेंट लगा के टेंटों के नीचे रह रहें कहां गया वह पैसा कि किश्मीर के बच्चे मासूम बच्चे युनी दो करके उनको मौरा जाता है मैंने देखी है वेडियो जो चला यूट्यूब पे लगए है आइक कुटन बलीव इस मैं रोया हूं बेट देखकर उसको मेरे मैं भी बच्चों का बाप हूँ मेरे भी नवासे नवासियां पोते पोते हैं मैं बच्चों का बाप हूँ मैं भी मुस्से परदाश नहीं होई यह चीज़े मिया सब तुसी के जिपरदाश करते हो कि ताड़े सीने चे दिल नहीं गा पत्थर नहीं उते कि तुसी इनसान ली ओ शितानों आपको एहसास नहीं है कि ये बचिया हमारी काउम की बेटी हैं मुसल्मान बचिया हैं जो कश्मीर में लूटी जा रही हैं ये बच्चे हमारे बच्चे था ख़ू स्रण लगा इंतकाम और صاف میں میاں صاف فرق ہوتا ہے انتقام کو بھول جائیے مشرف سے آپ انتقام لینا چاہتے ہیں अम नहीं ले से कि उसने आपको लटका दिया था शुक्र करें कि उसके आपको उसने आपके गले में फांसी का पंदा नहीं डाल लिया आपको सौदी अरब ने बचा लिया मिया साहब आपने तो हरम के अंदर बैट कर मस्जद नबुवी में बैट के जुट बोल दिया कि मैं कोई कांट्रक करके नहीं आया आप गया थे करने आपको क्या जोते दर्बारे रसूल में बैट के आपने जुट बोल दिया और आपको वजीरे दफा बैटा हुआ है वो वजीरे दफा कम है वो वजीरे पानमा लीक का दफा करने वाला ज्यादा है क्यों मिया साहब वाई I think is about time that you put the people of Pakistan and your family on the street agitation against India on कश्मीर आप कश्मीरियों को train करना शुरू करें law pass कर देजिए कि हर कश्मीरी को फौज में जाना होगा हर कश्मीरी बच्चा जब वो एक सोला साल का हो जाए सत्रा साल का हो जाए जो भी एज रख ले हाँ तो इठा रहा है आप पाकिस्तर्में सोला रखे हर सोला साल के बच्चे को फौजी ट्रेनिंग लेनी होगी इन्होंने छे बच्चों को यूँ पौजा करके गोली यह सोड़ा दिया और जो बच्चे पूरी तरह नहीं मर रहे थे वो सांस ले रहे थे रो रहे थे दरते उनको पांस आगे भारती फौजी ने गोली मारी मैंने खुदा की किसम इन आखों से ला इलहा इलहा मैंने इन आखों से न टेपों को देखा मसूम बच्चियों पूँ इन्हों ने रेप किया घर में गुसका औरतों को मारा है इन बटों से बंदू की और चपेड़ों गौंसों से मारा औरतों को मियासाब आप पी जवान भीटियों के बाप हैं क्यों आपको समझ नहीं आती इतना जी से आपको पैसा फेराओन ले गया प आखर धर के खौफ के इसके सारी उलादे मुसल्मान होगी मियासाब अकल के नाखन लीजिए आप मुसल्मान हैं एक नेक वालदین के बेटे हैं आप कश्मीरों का साथ दीजिए हमारे कश्मीर के बच्चे रूल गए हैं वहां पर रूल गए हैं वहां पर इनके लिए कुछ कीजी वरना कुछ नहीं होगा भारत हमें ऐसे काड़ देगे मदू बूदी की जो है ना जिसे आप जिरान लगा के पैसो कारवाई एक कल आपको बेच के खा जाएगा जाएगा जार रखें चाए बेचने वाला पीछे से धोती बानने वाला हिंदू दैश्ट गर्द है ये य क्या आप पढ़ते हैं लाहिलाहिलाहमूद या आप पढ़ते हैं आपको इस पर इतमादी नहीं आपको तो अपनी बतीजी हिंदू की बीवी तो फिर क्या करें हम बताएं मियास हब सोचे मैं क्या कह रहा हूँ पाकिस्तान के सफीरों को बदले खासतर बें हमारा यह हो गया इंग्लेंड में कि मौन जो कश्मीरी कम्यूनिटी है वो इन्फार्म रखती इनको लेकिन यहां पर अमेरिका में बहुत जरूरत है हमें स्ट्रॉंग अम्बैसडर की क्योंकि हमारे जितने भी छत्रे बत्रे यह हैं वो सारे पैसे कमाने के चक्कर में लेगे हु होगा और रिपब्लिकन डानल्ड ट्रम्ट तो साफ कह रहा है कि मैं मुस्लमानों को नहीं आने दूँगा मैं निकाल दूँगा क्या हिल्डी क्लीटन यह नहीं करेगी आपका खाले इदें नेवर कंप्रॉमाइज ऑन नेशनल सेक्यूरिटी अफ अमेरिका क्यों आपको सम करें जो अब वोटर बाहराएं वोटर्स वोटर्स को लाएए पाकिस्दनी कम्यूनिटी लोग से ज्यादा यूसित्न में पाकिस्टनी रहते इनको activate कीजिये स्यासत में बाहर आएं और वोड दें इसके लावा कुछ नहीं होगा किश्मीर के बच्चों को आज आपकी जरूरत है पूरे पाकिस्तान की पूरे आलमे इसलाम की जरूरत है वजारत खार्चा से कहेंगा हो इसलामी ममालिक से बात करें इसलामी ममालिक का प्रेशर डाले इनके वज़े से हम फलस्तिन के लिए चले जाते हैं ये हमारे लिए एजिटेशन करने क्यों नहीं आते हैं इनको लाइए मियासा बाहर हमें जरूरत है आज नाजरीन मेरे जाने क का वक्त है जाने से पहले मैं ये जरूर कहता हूं कि आपने अप दिखती हुई आंकों से मझे देखा सुनते हुए कानों से सुना थड़कते हुए दिल से महसूस किया अब ये दमाग जो आपका सोच रहा है से सोचिए जो बाते मैंने की हैं क्या वो सही नहीं है अगर हो सही है तो खुअरा मुझे सपोर्ट की आप ये वाटीवी को सपोर्ट की लिए वाटीवी को सपोर्ट करती है स्टु सक्यूर्टि अन्वेस्टिकेशन ये प्रोडाम स्टु स्च्यूर्टि अन्वेस्टिकेशन के जरी आता है license 16262 c16262 telephone number 281 3944337 अगर आप security officer बनना है उसकी training लेनी है license renew करना है requalify करना है private investigator बनना है private security company खोल ली है अपने तो आप as the security investigation को call कीजिए 281 3944337 नाजरीन चलता हूँ चलने से पहले हमेशे ये कहता हूँ मैं चला था जान बे मन्जिल मगर लोग साथ आते गए कारवा मनता गया अब मेरी मा के वो अलफाज तुन्दिये बादे मुखालिब से ना घब रायो का ये तो चलती है तुझे हूँचा उड़ाने के लिए मुख से को खलती हुई हो तो माफी चाहता हूँ कुछ सक्त इलफाज यूज की हो तो माफी चाहता हूँ लेकिन मैं 100% रायट हूँ कश्मीरियों को आज आपकी ज़रूरत है भारती तैशेजगर्द हिंदू कुटे हमारे कश्मीरियों को मार रहे हैं इनके फौजी वो फौजी है या हैवान है वो इनसान है या हैवान है सोचिए आगा फौजी बिल इनसान होता है वो इनसान है या हैवान है कैसे बच्चों को मार रहे है क्या इनके सीनों में दिल नहीं कि इनके घरों में बच्चे नहीं सोचिए मैंने क्या कहा है मुझे काल करना ना भूलिएगा मेरा सेल फून नमबर यहां भी लिखा हुआ रहा है 832-741-0564 यह देख लिए यहां पर है 832-741-0564 चलता हूँ चलने से पहले हमेशे एक बात कहता हूँ फर्गेट अबर दी रैस्ट वार टीवी जबेस अलाहाफिस पाकिस्तान जिन्दा आओ पाइंद अबाद इन लोगों को समझ नहीं पाओगे दिल पर जानी गाएं जिनकी अम्मा है और भैस है जिनकी नानी काएं के पिछवाडे से भरते पीने का पानी हटे पटाखा तो कहदे है था कोई पाकिस्तानी देखो ये है हिंदुस्तानी लेते हैं पंगे बनते हैं खिलाडी पंचर करवा लेंगे अपनी गाडी इन्हें मार चाहिए ये हैं ऐसे ही जूत देखाएंगे ये फिर वैसे ही चुपके बैठो खाओ दही और कर लो भोजन पानी तुमको पता नहीं है कैसी कौम है पाकिस्तानी खुसके हमने मारा था ना भूलो बात पुरानी फिर से हम दोहरा ना दे वो गुजरी हुई कहानी आखों में सूपर बावर के सपने हैं भूके नंगे जिनके शहरी अपने हैं चाये बाला कुछ बदला तो नहीं है पूदी पागल ये समझा तो नहीं है जितनी भी अफगानिस्तान में कर लें चरब जबानी कभी भी इनके हो नहीं सकते ये भाई अफगानी इनको डबोएगा एक दिन गंगा मैया का पानी मिल जाएगी मिट्टी में इंदिया की राम कहानी देखो ये है हिंदुस्तानी